Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% फ्री कहा जाता है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर के बाद आपको किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेना है। Magnet Brains पर आपको cbse, state board, Hindi medium, English medium, NTSE olympiad जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम या बहुत सारे फेमस राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन ही क्यों ना हो, सब कुछ दिया जाता है 100% मुफ्त, किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। तो हम शुरू कर चुके हैं class 6 का Science सब्जेक्ट, जिसमें हमने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। अब बारी आई थी हमारे चैप्टर नंबर 13 की, तो इस चैप्टर के भी बहुत सारे टॉपिक ऑलरेडी हमने हमारे Previous Video में कंप्लीट कर लिए हैं। तो लास्ट वीडियो जो था, इसका जो Previous Video है उसमें मैंने आपको बताया था कि how to make your own magnet, आप अपना खुद का मैग्नेट कैसे बना सकते हैं, तो उसको जरूर देखिएगा मैग्नेट को Magnet Brains पर। कैसे देखोगे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट है, उसके थ्रू आप देख सकते हैं। ठीक है, तो वेल आज का टॉपिक क्या है, तो chapter number 13 that is fun with magnets का आज का जो टॉपिक है वो है Attraction And Repulsion Between Magnets. अब मैंने आपको बताया था कि जो मैग्नेट है, ठीक है, वो Attraction भी करती है और रिपल्शन भी करती है। अब भाई कैसे करती है, तो मैंने आपको बता दिया, क्या बता दिया कि नॉर्थ और जो नॉर्थ पोल, अगर आप दो मैग्नेट के नॉर्थ और नॉर्थ को आपस में पास में लेकर के आओगे तो वो रिपेल करेंगे। रिपेल करने का मतलब क्या होता है, दूर जाएंगे। ठीक है, और अगर नॉर्थ लेके आए और यहाँ से साउथ लेकर के आओगे तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो अपोजिट पोल्स जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और सेम पोल एक दूसरे को रिपेल करते हैं, दूर भगाते हैं। ठीक है, तो ये रिपल्शन होता है और ये Attraction होता है। इस चीज को जानने के लिए आज का ये जो वीडियो है वो हमने प्रिपेयर किया है और इसमें हम आपके एक चैप्टर की जो एक्टिविटी है ना उसे भी कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So let's us play another interesting game with the magnet. अब लास्ट में तो मैंने आपको जब मैग्नेट बनाना सिखाया था तो वो भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट था। तो चलिए एक छोटा सा अपन गेम खेल करके देखेंगे गेम के साथ में कि कैसे ये जो पोल्स हैं वो अपोजिट लोग एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं और सेम सेम पोल एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। तो take two small toy car and label them A and B. ठीक है, अब आप इसको ए नाम दे दो और एक कार को बी नाम दे दो। ठीक है, place a bar magnet on top of each car. अब हर एक कार के ऊपर बार मैग्नेट को रख दो along its length and fix them with a rubber band. अब आप इसकी जो पूरी लेंथ है और उसकी जो ऊपर के साइड पर इस तरह से एक मैग्नेट यहाँ रख दो, एक मैग्नेट यहाँ रख दो, दो कारों के बीच में, और इसे रबर बैंड से फिक्स कर दो। In a car A, keep the south pole of the magnet towards in front. अब जो भी कार है, फॉर एग्जाम्पल आपका कार ए का जो साउथ है वो उसके फ्रंट में रखो और नॉर्थ को उसके बैक में। ठीक है, And place the magnet in opposite direction in car B, ठीक है, और कार बी में आपको अपोजिट डायरेक्शन में रखना है कुछ इस तरह से, जैसे ये साउथ है तो ये इसका आप फ्रंट साइड पे क्या रखोगे, नॉर्थ रखोगे। Now place the two cars close to one another, है ना, अब दोनों कारों को पास में रखो। What do you observe? Do the cars remain at their places? Do the car run away from each other? Do they move towards each other and collide? Record your observation in a table. ठीक है, अब आपको दो कारों के बीच में के ऊपर इस तरह से मैग्नेट को रख देना था और इसके बाद ये चेक करना था कि क्या हो रहा है इन मैग्नेट्स के साथ। अब जब आप ये एक्सपेरिमेंट करोगे उसके बाद आप ये जो आने वाला जो टेबल है ना, जो मैं आपको अभी दिखाने वाली हूँ, उसको आप कवर करिएगा। क्लियर है? तो ये जो टेबल आपने दोनों कारों को रखा हुआ है, इन कारों को ये देखिए कि क्या ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही है या ये दूसरों को रिपेल कर रही है या आकर के टकरा गई है, क्या हुआ। ठीक है, So now place the toy car close to each other such that the rear side of the car A faces the front side of the car B. ठीक है, अब ऐसे आपको रख देना है। अब क्या हो रहा है, मतलब कि आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, इन दोनों को पहले इस तरह से रखना है, फिर क्या कर देना है, फिर आप इसको घुमा दो। ठीक है, मैग्नेट को घुमा दो या कार को घुमा दो, कुछ इस तरह से। ठीक है, ये देखिए, मान लीजिए कि ये साउथ है तो यहाँ पर साउथ और साउथ दोनों का आमने सामने आ रहा है। अब क्या होगा, note the direction in which the car moves now, और इसके बाद कार की डायरेक्शन को नोट करो। Next, place the car A behind the car B and note the direction in which they move in each case. अब इसके बाद क्या करो, इसके बाद इस कार को यहाँ से उठाओ और इसके पीछे रख दो, फिर आपको ऑब्जर्वेशन देखना है। तो next repeat the activity by placing the car with their rear side facing each other. ठीक है, अब हर तरीके से हमने कार की पोजीशन करके देख ली। अब आपको क्या-क्या पता चलने वाला है तो मैं बता देती हूँ, आप जब एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको क्या-क्या पता चलेगा। तो front of car A facing the front of car B, ठीक है, अब ये कार ए और कार बी का फ्रंट क्या था। अब अगर मैं यहाँ पर ये कार बना लूं फॉर एग्जाम्पल, है ना, ये आपकी कार है मान लीजिए, ठीक है, और यहाँ पर आपने रखा हुआ है मैग्नेट, ठीक है, तो आपने क्या किया था, कुछ इस तरह से, ये अगर फ्रंट साइड है, है ना, आपने दोनों के ही फ्रंट में अलग-अलग पोल्स को इस तरह से किया। तो जब आपने दोनों के फेसेस को, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि आपने मैग्नेट को अरेंज किया था, तो जब आपने दोनों के फेसिंग्स को एक दूसरे के सामने रखा तो क्या हुआ, how do the car move, move towards, away from each other, not move at all. तो जब नॉर्थ और साउथ एक दूसरे के सामने इस तरह से, तो क्या हो रहा है, इस डायरेक्शन में ये आगे की तरफ आएगा, मूव टुवर्ड्स। मूव टुवर्ड्स का मतलब क्या, आप यहाँ पर समझ लो, आप जब ऐसे अपनी आ, कार्स को रखोगे तो आप ये देखोगे कि दोनों मैग्नेट्स के वजह से जो आपका कार्स हैं वो एक दूसरे से आकर टकरा जाएंगी या फिर एक दूसरे के आ, आ, सामने ऐसे आ जाएंगी, ठीक है। Rear of car A facing the front of car B, ठीक है। अब ये पहला केस है। अब दूसरे केस में आपने क्या किया, दूसरे केस में आपने ये जो आपकी कार ए थी, ठीक है, और ये जो कार बी बी थी, इसका रियर एंड जो है, मतलब कि यहाँ पर आपका जो नॉर्थ है और ये जो साउथ है, इसको कैसे रख दिया, दूसरी कार के फ्रंट के सामने, ठीक है। अब ये अपनी कार बी का फ्रंट है और ये कार ए का फ्रंट है, ठीक है। अब इस डायरेक्शन में क्या होता हुआ आपको दिखेगा, ठीक है। अब इस डायरेक्शन में देखो, एक सेकेंड ना, इस डायरेक्शन में यहाँ पे मैंने साउथ नॉर्थ गलत लिख दिया, एक सेकेंड, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में आपको कार कैसी दिखेंगी, तो जब ऐसी डायरेक्शन में आपकी कार होगी तो ये एक दूसरे से दूर जाती हुई दिखेंगी, away from each other, clear है। Car A placed behind car B. अब आपने क्या किया, कार ए को उठाया और कार बी के पीछे रख दिया। तो ये जो थर्ड केस है वो मैं यहां आपको ड्रॉ करके बताती हूँ, ठीक है। ये रही आपकी कार बी, ठीक है, जिसका नॉर्थ यहाँ पर है, साउथ यहाँ पर है, क्लियर है। और अब आपने क्या किया, अब आपने इसको उठाया, ठीक है, नहीं इसका एक सेकेंड, एक सेकेंड, थोड़ा सा क्या ना डायग्राम बनाने के टाइम पर कॉन्सेंट्रेशन जो होना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है। सो ये मैग्नेट को उठाया आपने, जो कि आपकी थी कार नंबर बी। अब क्या बोल रहे हैं, car A placed behind car B, car B के पीछे आपको कार ए को रख देना है। अब आपने उठाया और ये जो आपकी कार ए थी उसको इसके पीछे इस तरह से रख दिया। तो ये हो गया आपका कौन सा पोल, आपका फ्रंट साइड पे नॉर्थ था तो ये हो गया आपका नॉर्थ और ये हो गया साउथ, ठीक है। तो अब ये देखिए क्या होगा इस कंडीशन में, तो इस कंडीशन में भी आप ये देखोगे कि ये कैसी जा रही हैं, अवे फ्रॉम ईच अदर, दोनों एक दूसरे से हटती हुई दिखाई देंगी, क्लियर है। And fourth is rear of car B facing rear of car A, ठीक है, rear end of car B. अब कार बी का रियर एंड, ठीक है, ये हो गया आपका कार बी का रियर एंड, ठीक है, जो कि क्या है आपका नॉर्थ और ये है साउथ, ठीक है, जिसको आपने कार बी ए के रियर एंड की तरफ कर दिया है। तो इसके रियर एंड पर क्या है, ये है साउथ और ये है नॉर्थ, ठीक है, ये इसका रियर एंड क्लियर है? तो अब ये देखो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में जब आप रखोगे तो ये क्या होंगी, मूव टुवर्ड्स, एक दूसरे के पास आने की कोशिश करेंगी। ठीक है, तो ये चारों केसेस आपको अगर मेरी सुंदर सी ड्राइंग में समझ में आया है तो हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। क्लियर है? सो, इस एक्टिविटी को करने से क्या पता चला आपको, बताइए। इस एक्टिविटी को करने से क्या समझ में आई हमें? इससे ये समझ में आया कि मैम ने बताया था कि जब भी अगर दो मैग्नेट्स हैं उनके सेम पोल्स को रखोगे तो वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। रिपेल करने का मतलब एक दूसरे से दूर जाएंगे। और जब अपोजिट पोल्स को एक दूसरे के सामने रखते हैं तो वो क्या करते हैं, तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट, अट्रैक्ट करते हैं। तो इसी के कारण जब पहली कंडीशन थी हमारी कौन सी, front of car A facing the front of car B, हमने क्या किया था, दोनों के फ्रंट पर मैग्नेट को कुछ इस तरह से रखा था कि एक के फ्रंट पर नॉर्थ आए और दूसरे के फ्रंट पर साउथ आए, और रियर एंड पर एक के में साउथ हो और एक के रियर एंड में नॉर्थ हो। क्लियर है? तो जब हमने दोनों को फेस किया आमने सामने तो क्या हो रहा है, नॉर्थ और साउथ एक दूसरे के सामने हो रहे हैं मैग्नेट के। ये मैग्नेट का नॉर्थ है, ये मैग्नेट का साउथ है। अब ये दोनों कैसे पोल्स हैं, नॉर्थ और साउथ अपोजिट फोर्स, पोल्स हैं, नो अपोजिट है, इसीलिए क्या होगा, अपोजिट होगा, इसका मतलब दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। ये इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा और ये इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा। आई बात समझ में कि नहीं आई? ठीक है, तो ये जब इसको इधर अट्रैक्ट करेगा, है ना, और आपका जो ये है ये से अपनी साइड अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, मतलब ये आसपास आ जाएंगे, है ना, तो इसलिए ये मूव टुवर्ड्स मतलब एक दूसरे के पास आते हुए दिखेंगे ऐसे। ठीक है, अब हमने क्या किया, रियर ऑफ कार ए, मतलब जो कार ए का पिछला हिस्सा था, पिछले हिस्से पे क्या रखा हुआ था, साउथ। ठीक है, इस रियर एंड को इसके कार बी के फ्रंट एंड के पास में ले आए, तो रियर एंड मतलब साउथ को ले आए इसके फ्रंट एंड पर, इसके रियर एंड पर था साउथ पोल मैग्नेट का और इसके फ्रंट एंड पर क्या था, मैग्नेट का साउथ। तो साउथ और साउथ एक दूसरे को क्या करेंगे, साउथ और जो साउथ है वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, दूर हटाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये इसको यहां से भगाएगा और ये इसको यहां से भगाएगा, तो दोनों एक दूसरे को अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। ठीक है, तो इस वजह से क्या हो जाएगा, तो इस वजह से यहाँ पे ये अवे फ्रॉम ईच अदर, मतलब दोनों एक दूसरे से दूर हटेंगे। क्लियर है? फिर आपने क्या किया, कार ए को कार बी के पीछे रख दिया, तो जब कार ए को कार बी के पीछे रख दिया तो फिर से कौन सी कंडीशन बन गई, रिपल्शन वाली। क्यों? क्योंकि दोनों के नॉर्थ नॉर्थ एक दूसरे के सामने आ गए, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, हटाने की कोशिश करेंगे। इसी तरीके से जब आपने रियर ऑफ कार बी को रियर ऑफ कार ए के सामने रखा तो ये दोनों के अपोजिट पोल क्योंकि सामने आए थे इसलिए एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, ये अट्रैक्ट कर रहे हैं, अपने पास आने की कोशिश कर रहे हैं। आई बात समझ में? तो आप ये एक्टिविटी जरूर करके देखिएगा। सेम पोल एक दूसरे को दूर हटाएंगे और अपोजिट पोल्स एक दूसरे को पास में या अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। क्लियर हुआ आपको ये बात? So record your observation in each case. What do you, what do we find from this activity? Do two similar poles attract or repel each other? What about opposite poles? Do they attract or repel each other? अब भाई आपकी बुक का भी आंसर दे दें। So what do we find from this activity? So we find that, uh, there is some repulsion and attraction between the two poles of the magnet. हमने ये देखा कि मैग्नेट के दो पोल्स के बीच में या तो रिपल्शन होता है या फिर Attraction होता है। So do two similar poles attract or repel each other? तो yes, two similar poles repel each other. क्या करते हैं ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं। आई बात समझ में? What about the opposite poles? Do they attract or repel each other? So they attract each other. दोनों जो अपोजिट पोल्स होते हैं they attract each other. Clear हो गया? You can see the image here. यहाँ पर हमने दिखाया हुआ कि अपोजिट पोल्स कैसे अट्रैक्ट हो रहे हैं एंड सेम, सेम पोल कैसे रिपेल हो रहे हैं। ठीक है। So this property of the magnet can also be observed by the suspending a magnet and bringing one by one the poles of another magnet near it. अब ये एक्टिविटी तो हमने कार के साथ में करी। अब कई बच्चे बोलेंगे कि हम इस एक्टिविटी के लिए अब कार परचेस करके लाएं, तो मत लाइए, आप बार मैग्नेट रखिए अपने पास और एक मैग्नेट को सस्पेंड कर दीजिए। सस्पेंड मतलब कि धागे में बांध करके फ्रीली इस तरह से छोड़ दीजिए। अब एक मैग्नेट लेकर के आइए और देखिए कि वो अट्रैक्ट कर रहा है या रिपेल कर रहा है। समझ में आई बात? तो ये एक्टिविटी जरूर करके देखेगा, क्योंकि अगर जब आप कोई भी ना प्रैक्टिकल को खुद करके देखते हैं, वो भी ये ऐसे सारे प्रैक्टिकल्स, तो ये आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगे। समझ में आई बात? और ये याद रखना ही है क्योंकि मैग्नेट का ये बिल्कुल बेस है जो आपका अभी प्रिपेयर हो रहा है। आगे जा करके आपको बहुत सारी चीज़ें मैग्नेट से रिलेटेड पढ़नी है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें अगर क्लियर होंगी तो आपको हमेशा याद रख हो जाएंगी। अब भाई कोई भी एक्टिविटी रखो उसके लिए कुछ ज़रूरी प्रिकॉशंस या कॉशंस की ज़रूरत होती है जब भी आप मैग्नेट को हैंडल करो। अब आप चाहे नेचुरल मैग्नेट की बात करो चाहे आर्टिफिशियल Magnets की, मतलब चाहे आपका नेचुरली अवेलेबल मैग्नेट हो चाहे आपने बनाया हुआ मैग्नेट हो, इन दोनों को ही यूज करते टाइम कुछ ज़रूरी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। जैसे magnet lose their properties if they are heated, hammered and dropped from some height. Clear है? अब आपने मार्केट से मैग्नेट परचेस करके लाए, ठीक है, अब आपने ये देखा कि देखता हूं मैं कि मैग्नेट जो है क्या वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है या नॉन ल्यूमिनस, तो आपने उसको कैंडल के ऊपर रख दिया या फिर आपने उसको गर्म करने की कोशिश की, तो क्या होगा, जो मैग्नेट पहले आपके आयरन के पीस को अट्रैक्ट कर रही होगी उसके बाद वो बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं करेगी, क्योंकि हीट करने पर मैग्नेट अपने मैग्नेटिज्म को खो देता है। आई बात समझ में? Next is हैमर्ड, हैमर्ड मतलब अगर आप जोर जोर से उसके ऊपर इस तरह से आप हैमर चलाते रहोगे, उसे मारते पीटते रहोगे तो क्या होगा, तो भी ये अपना मैग्नेटिज्म खो देती है, मतलब कि वो फिर मैग्नेट नहीं रह पाएगी। अगर आपने उसको बहुत तेजी से फेंक दिया या ऊपर छत पे से नीचे जमीन पर गिरा दिया तो क्या होगा, तो भी वो अपने मैग्नेटिज्म को खो देती है, लॉस्ट कर देती है। So also magnet become weak if they are not stored properly. अब आपने ये सब चीज़ें नहीं करी कि ठीक है मैम ने बोला था कि गर्म नहीं करना है, मारना पीटना नहीं है, ना कहीं से फेंकना है, ठीक है। अब आपने उसको रख दिया, ठीक है, लेकिन कुछ दिनों बाद जब आपने उसको यूज़ किया तो वो मैग्नेट की तरह बिहेव ही नहीं कर रही थी। तो मैग्नेट को स्टोर करने का, उसको रखने का भी एक प्रॉपर तरीका होता है। So to keep them, to keep them safe, bar magnet should be kept in a pair with their unlike poles on the same side. ठीक है, सो अगर आप ये चाहते हैं कि आपका जो मैग्नेट है वो मैग्नेटिज्म अपना बरकरार रख पाए, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको जैसे आप बार मैग्नेट को रखते हो तो बार मैग्नेट को उसके अपोजिट पोल के साथ में रखो। मतलब क्या, मान लीजिए आपका मैग्नेट है नॉर्थ और साउथ, तो इसके ऊपर एक और मैग्नेट रखिएगा जो कि साउथ यहाँ हो और नॉर्थ यहाँ पर हो, ठीक है। तो ये इसका जो मैग्नेटिज्म है वो हमेशा बना हुआ रहेगा। They must be separated by a piece of wood while two pieces of soft iron should be placed across their ends. ठीक है, they must be separated by a piece of wood. ठीक है, अब आपको क्या करना है, एक पीस ऑफ वुड को हमेशा उनके बीच में रखना है, while two pieces of soft iron should be placed across their ends. Clear है? For house shoe magnet, one should keep a piece of iron across the poles. अब आपको जब भी मैग्नेट इस तरह से आप रखना चाहोगे, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो अनलाइक पोल्स को उसके सेम डायरेक्शन में, अब जैसा मैंने आपको बताया उसके बीच में आपको एक वुड का पीस रखना है। क्या रख देना है, वुड का पीस कुछ इस तरह से। क्लियर है? फॉर हॉर्स शू मैग्नेट, और अगर हॉर्स शू मैग्नेट है तो एक आयरन का पीस आपको इस तरह से लगा करके रखना चाहिए। Keep magnets away from the cassettes, mo-, uh, mobiles, television, music system, compact disc and the computer, है ना। आपकी जो मैग्नेट है उसे आपके जितनी भी कैसेट्स होती हैं, मोबाइल्स हैं, television, music system, compact disc मतलब जितने भी सीडीज अगर आपके घर में या कंप्यूटर है तो उनसे थोड़ा सा दूर रखना है। क्यों? क्योंकि इनके अंदर भी मैग्नेट होता है। अब कौन सा पोल, अब अपन ने तो इसको अपोजिट पोल के साथ में इस तरह से रखा हुआ है बीच में वुड लगा करके, लेकिन अगर अपन ने इसको मोबाइल के पास रख दिया तो मोबाइल में भी मैग्नेट होता है, हो सकता है कि उसके सेम सेम पोल एक सग-, एक जगह पर आ जाएं और फोकट में मैग्नेटिक प्रॉपर्टी यूज होती जाए और मैग्नेटिज्म उसका लॉस्ट हो जाएगा। तो इसलिए इन सारी चीज़ों से आपको मैग्नेट को थोड़ा सा दूर रखना चाहिए। तो भाई इसी के साथ में ना हम ये जो चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 13, इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कर रहे हैं खत्म। तो आज के इस video में क्या-क्या पता चल गया आपको कि आपको Repulsion and Attraction क्या होता है और कैसे आप अपने मैग्नेट को सेव करके रख सकते हो, प्रिकॉशंस क्या क्या लेना चाहिए मैग्नेट्स के लिए। एंड यहीं पर हम खत्म करते हैं हमारा इस चैप्टर। और एक फटाफट से ना रिकैप मैं आपको करवा देती हूँ कि इस पूरे चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ा। क्लियर है? तो सबसे पहले तो हमने ये जाना कि magnetite is a natural magnet. जो मैग्नेटाइट होता है, ठीक है, मैग्नेटाइट मतलब कि जो रॉक होती है मैग्नेटाइट की, ठीक है, ये क्या होती है, एक नेचुरल मैग्नेट होती है। Magnet attract material like iron, nickel and cobalt. अगर किसी को मैग्नेट के बारे में बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, अगर हायर क्लासेस में भी जाओगे तो ये वीडियो आपके हमेशा काम आएगा, क्योंकि कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ें हम भूल जाते हैं। फॉर एग्जांपल कि नेचुरल मैग्नेट होती है मैग्नेटाइट, ठीक है। मैग्नेट जो है वो किस किस को अट्रैक्ट करती है, आयरन, निकल एंड कोबाल्ट को। These are called the magnetic material और इनको हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं magnetic materials. Material that are not attract towards the magnet are called the non magnetic material. और जो मटेरियल मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते हैं हम उन्हें क्या कहते हैं, हम उन्हें कहते हैं non magnetic materials. Each magnet has two magnetic poles. हर एक मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं, north pole and south pole. A freely suspended magnet always align in north and south direction. अगर कोई एक फ्रीली सस्पेंडेड है, फ्रीली सस्पेंडेड का मतलब अगर आपने धागा बांधा किसी मैग्नेट में, उसे वुड के पीस में इस तरह से लगा देते हैं, तो मतलब कि वो अब उसको लगा करके छोड़ दिया तो वो फ्रीली सस्पेंडेड है, तो वो हमेशा किस डायरेक्शन में रुकेगी, नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में। A freely suspended magnet always aligned in north and south direction. Opposite poles of the two magnet attract each other, whereas the similar poles repel one another. ठीक है, अपोजिट पोल्स मैग्नेट के हमेशा क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट, और जो सिमिलर पोल्स होते हैं वो रिपेल करते हैं। ये पॉइंट बहुत अच्छी तरीके से आप सभी को याद रखना है। क्लियर है? और इसी के साथ हम खत्म करते हैं चैप्टर नंबर 13। वेल, इस चैप्टर के जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे टॉपिक्स हम ऑलरेडी हमारे Previous Video में कर चुके हैं कंप्लीट, तो उनको कैसे देखोगे, तो या तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहां पर आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट। तो साइंस के तो आप सारे सब चैप्टर्स देख सकते हो। अब आपको कोई और चैप्टर पढ़ना है, सॉरी कोई और सब्जेक्ट पढ़ना है तो कैसे देखोगे, तो जाइए आप गूगल पर टाइप करिए W W dot magnet brains dot com. Magnet brains dot com type करते साथ ही एक इस तरह से स्क्रीन ओपन हो जाती है जिसमें आपको सिलेक्ट करना है cbse इंग्लिश मीडियम, क्योंकि हमारे पास बाकी सारे कोर्सेज भी हैं। आप किस कोर्स के हैं, cbse इंग्लिश मीडियम, तो उसको चूज कर दीजिए। फिर आपको class 6 को सिलेक्ट करना है। class 6 को सिलेक्ट करने के बाद जो सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, for example science, maths, whatever. For example आपको साइंस पढ़ना है तो आपको क्या सिलेक्ट करना है, science by Surbhi Tiwari. Watch now करिए। वॉच नाउ करते साथ ही इस तरह से स्क्रीन ओपन हो जाती है। इस स्क्रीन में ना नीचे की तरफ सारे चैप्टर्स दिए हुए हैं, चैप्टर 1 से लेकर के सारे चैप्टर। इन चैप्टर के टॉपिक्स भी अलग-अलग हैं, जो भी टॉपिक पढ़ना होगा उस पर जस्ट क्लिक कर देना। क्लिक करते साथ ही इस तरह से वीडियो ओपन हो जाएगा।
और इस video को स्टार्टिंग से पूरा एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जब आप पूरा video देखेंगे तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा। जब आप पूरा video देख ले, आपको टॉपिक समझ में आ जाए, तो आप क्या करेंगे, like and comment and share with your same class students. अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ इसको बिल्कुल शेयर करना है, भूलिएगा मत। और भाई एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन उन सारे बच्चों के लिए जो कि हो सकता है अभी मेरा video देख रहे हैं बट है हिंदी मीडियम से, तो आपके लिए भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि Magnet Brains पर Magnet Brains हिंदी भी अवेलेबल है, जहां पर आपके सारे ही विषयों का अध्ययन हिंदी में करवाया जाता है और वो भी 100% मुफ्त है। तो फटाफट से जाइए और उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप हिंदी मीडियम से नहीं, आपके कोई फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, तो उन तक इस इन्फॉर्मेशन को पहुंचा दीजिए। Magnet Brains के चैनल को शेयर इसलिए करना है क्योंकि भाई एक, एक ऐसा चैनल है जो कि 100% फ्री क्लासेस देता है किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक, वो भी क्वालिटी एजुकेशन, साथ ही साथ रिवीजन हो और बहुत सारी चीज़ों की प्रिपरेशन क्यों ना हो, सब कुछ करवाता है। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना तो बनता है ना, ताकि दूसरे बच्चे भी इसका बेनिफिट ले सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपकी क्लास से रिलेटेड या सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी नई अपडेट आनी होती है वो आप तक जल्दी पहुंच जाती है। तो चलिए मिलेंगे हमारी नेक्स्ट video में, जिसमें हम इस चैप्टर का करेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशन। तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.